हलो गाईश सुबा के साड़े छे बज रहे हैं हम आगे अपने छत पे आप लोग देखिए मोसम कैसा है चारो तरफ कोहराई कोहरा चाया है सर्धावाय चल रही है बहुत कड़ागे कि थंड़ पड़ रही है और मैं कि उसुबाई इतनी जल्दी अपने छत पे आया हूं मैं यह जह सब्सक्राइब लोगों को बताना चाहता हूं कि आज मेरे कपूतर को हम नहीं हमारे भाई ने बलकि बंदरों ने खोल दिया है मैं सो रहा था घाइस तो मेरी वाईफ ने बताया कि एक बढ़ करणा कभूतर जो नीची आगर गिर गया है कहीं से आ गया है तो हमने दर्बे में बन बन किया तो यह कहीं से आ गया फिर जो मच्छत पढ़ा तो देखा कि मंदरों ने हमारे नीची वल्य दर्बा खोल दिया था और हमारे कबूतर च्छेसाद कबुतर भढ़कर बाहर निकल गये थे और बाकी दर्भे में बैठे रहे जम्मंचल प्याद देखा कि हमारे तीन कबूतर यहां च्छत पर बैट हुए थे और 4 कबूतर नहीं थे तो मैंने उन्हें आसमान तेखा मुझे कही नजर नहीं आए कि हमारे कवुतर कहां चले गए हैं गाइज देखिए मोसम कैसा है चारो तरफ कोरा कोरा चाया वह बढ़ा कराके कि ठंड पड़ रही है साड़े छे बज रहे हैं और कुछ भी दिखाई नेजर हर तरफ धुंदला धुंदला ही नजर आ रहा है और सरद हवाएं भी चल रही है गाइज मेरी नजर सिर्फ आसमान पर है कि कास कहीं हमारे कवुतर दिख जाए और मैं उन्हें हेर रहा हूं मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं कि कोरे के वज़े से कुछ साफ नजन नहीं आ रहा है ज्यादा तूर तक दिख भी नहीं रहा है तो मैं चारों तरफ से चक्कल लगा रहा हूं और मैं देख रहा हूं कि अंदर फिर से एक बार देख लू हमारे साथ कवुतर हैं यहां नहीं है कितने गैब हुए हैं मैं उनकी काउंटिंग कर लू मैंने अंदर दर्वा खोल जाका तो मुझे पता चला कि मेरे चार मुझे नजर आ जाएं सामने देखा तो मुझे तीन को तरफ बैठे हुए नजर आये हैं हमारे तीन के बूटर ठंड में ठिटूर हुए और फुला कर बैठे हुए हैं लेकिन मैं बुला रहा हूं वहां नहीं रहे हैं स्याद हुजाद बंदरों की वज़े ज्यादा और आपी बंदर गया ही नहीं चारो तरफ बंदर खाले हुए हैं कोई नजर नहीं नहीं आ रहा है लगता है कि इन्सान ही नहीं रहेता है जिसके जोको उसके शट पर सुन्फ को रहा है मैंने भी सोचा कि इतनी ठंड पढ रही तो चले नीचे ही जाते हैं भी थोड़ी देरे बाद वापस आजएंगे साहिए हमारे कभुतार